भगवान राम के लिए तुलसी ने लिखा है कि कहत परम पुनीत इतिहासा अंतिम जो चौपाई है सवनही होत सकल भ्रमनासा सुनिये तो सारा भ्रम का नाश हो जाएगा जैसे मैं एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ पहले भी बोल चुका हूँ आप बताएए भगवान राम चाहरी भाई क्यों थे तीन या पांच क्यों नहीं और अगर चार भाई थे तो लच्मनी क्यों राम के साथ जाएंगे बन में और भरती खणाउं रख के सासन क्यों करेंगे और शत्रुगनी अयुद्या में क्यों रहेंगे क्योंकि चार भाई चार पुरुशार्थ के प्रतीक है धर्म अर्थ काम मोक्ष भगवान राम धर्म है शत्रुगन अर्थ है लक्षमन काम है और भरत मोक्ष है अब देखिये साब धर्म के साथ काम यानी कामना यानी सदैव सभी रहनी चाहिए इसलिए लक्षमन सदैव साथ में रहेंगे भरत मोक्ष के पृतीक हैं तो खड़ाओं रखके यानी धर्म के किसी पृतीक को रखके तपस्या करेंगे मोक्ष पराप्त होगा और शत्रगन अर्थ के पृतीक हैं तो इसलिए वो राजधानी में ही रहेंगे अर्थ कभी छोड़ के नहीं जा सकता इसलिए आप देखिए कहा तो याता राम लश्मन की जोड़ी मगर तुद्सी बाबा ने लिखा हनुमान चालीसा में कि रगुपत कीनी बहुत बढ़ाई तुम मम प्रिय भरता ही संभाई क्यों देखिए कामना को तो धर्म सबसे प्रिय होना चाहिए लच्छमन को राम प्रिय होने चाहिए धर्म को मोक्ष और फिर मैं एक वार बात बताओ ये चारों चीजें एक ही स्रोथ से नहीं आ सकती धर्म सतोगुण से आएगा तो कोशल्या जी सतोगुण का प्रिय है तो राम की मा है अर्थ और काम रजोगुण से आएगा तो सुमित्रा जी रजोगुण का प्रिय है तो उनसे काम और अर्थ उत्पन होगा और केकई तमोगुड की पृतीख है मोक्ष प्राप्त करने के लिए तमोगुड के पार जाना पड़ेगा इसलिए महाराज दशरत की तीन ही रानिया है दो या चार नहीं और फिर यहाँ पर मैं यह भी कह दूँ मतलब इसको कोई अनिथा नहीं ले मैं यह नहीं कह रहा हूँ इसमें सबसे सुन्दर कौन था के कई तमोगुड सबसे आकरशक होता है और अक्सर उसी के पीछे बहुत सारी अनिष्ट की संभावनाएं भी छुपी रहती तो मैं कह रहा हूँ अगर थोड़ा सा गौर से पढ़ोगे तो एक एक चीज में इतना गहरा आर्थ निकलेगा कि फिर अगर एनी बेसंट ने कहा था कि for 40 years I have studied a religion by the name of Hinduism the more you study the more you love it the more you get involved, more you respect it तब जाके धिरे-धिरे समझ गाएं